Good morning my dear student. Today I will discuss about taxonomy tools में TAXONOMY की के बारे में पढ़ेंगे। तो जीवों की पहचान तथा उनकी जाति के निर्धारण के लिए हमारे वैज्ञानिकों द्वारा TAXONOMY की का निर्माण किया गया। इनके द्वारा नोन स्पीसीज को आइडेंटिफाई किया जाता है और रियल में TAXONOMY की कैटेगरी के क्रमिक लक्षणों की एक सूची है, लिस्ट होती है, जो कैरेक्टर की एक लिस्ट होती है। हमारे जीव जंतु में बहुत सारे कैरेक्टर होते हैं ना, उनकी एक लिस्ट है। तो जिससे किसी भी जीव की लक्षणों की तुलना करके उस लिस्ट से हम लोग किसी भी जीव को उठा के लेते हैं और उनके लक्षणों की तुलना करके उस जीव की आ, किसी क्लासिफिकेशन सिस्टम में सही स्थिति का आ, पता लगाया जाता है या उसकी पहचान की जाती है। तो TAXONOMY की एक अब अब इसको एक अच्छे तरीके से परिभाषित कर सकते हैं कि TAXONOMY की एक ऐसी कृत्रिम विश्लेषणात्मक युक्ति है, अर्थात ये आर्टिफिशियल है, कृत्रिम रूप से इसको बनाया गया है साइंटिस्टों द्वारा। एक विश्लेषणात्मक युक्ति है जिसके द्वारा किसी अननोन प्राणी या पौधे की पहचान की जा सकती है। TAXONOMY की का सबसे पहले प्रयोग लैमार्क द्वारा 1778 में किया गया था। यह की समानता तथा असमानता, सिमिलरिटीज एंड डिसिमिलरिटीज पर आधारित होती है। आ, मतलब किसी भी जू में हम लोग देखते हैं कि कुछ चीज़ समानता होती है और कुछ असमानता होती है, तो उन्हीं असमानता और समानता के आधार पर हम उनके कैरेक्टर्स का क्या करते हैं, तुलना करते हैं और फिर ये आगे बढ़ते जाते हैं और इसकी की सहायता से उनका पहचान लास्ट में कर लेते हैं कि ये कौन सा एनिमल्स है या प्लांट है। यहाँ की विपर्यायी या कॉन्ट्रास्ट कैरेक्टर्स लक्षणों के जोड़ों पर आधारित होती है, जिन्हें कॉपलेट्स कहा जाता है। इन जोड़ों में से एक को मान्य तथा दूसरे को अमान्य किया जाता है। यहाँ प्रत्येक लक्षण के जोड़े में से एक लक्षण एक स्टेटमेंट होता है जो मार्गदर्शक या गाइडेंस का काम करता है, जिसे लीड कहा जाता है। अब आगे देखते हैं कि कॉपलेट और लीड होता क्या है। सेपरेट की मतलब TAXONOMY की में प्रत्येक क्लासीफाई कैटेगरी के लिए अलग अलग की होती है, अलग अलग की होती है क्लासीफाई कैटेगरी। जैसे कि हम लोग क्लासिफिकेशन में देखते हैं कि अलग अलग कैटेगरी होता है, जैसे कि फाइलम हो गया और किंगडम हो गया, ऑर्डर, जीनस, क्लास, इन सभी क्या है कैटेगरी। तो इन सभी कैटेगरी के लिए अलग अलग क्या होते हैं, सेपरेट की होते हैं। तो उन्हीं के अलग अलग सेपरेट की का यूज़ कर करके हम लोग सभी कैटेगरी का क्या करते हैं, उसका तुलना करते हैं और वो कौन सी कैटेगरी का है एनिमल, उसके बारे में पता करते हैं। अब आता है एग्जाम्पल। एग्जाम्पल देख लेते हैं। तो जैसे कोई एनिमल ले लिया, ठीक, तो उसमें वो क्या है, ओनली वन सेल है। तो वन सेल है तो हमको दूसरा पॉइंट में जाना है। ये TAXONOMY की कह रहा है कि सेकेंड पॉइंट में जाना है। तो सेकेंड पॉइंट में फिर से दो लक्षण या कैरेक्टर्स का तुलना करेंगे कि अगर वो वन सेल है और उसमें न्यूक्लियस प्रेजेंट है तो वो क्या हो सकता है, यूकैरियोटिक हो सकता है। और अगर न्यूक्लियस एब्सेंट है तो वो क्या हो सकता है, मोनेरा या प्रोकैरियोटिक हो सकता है। अब आता है तीसरा में जाएंगे, अगर मल्टी सेलुलर है तो तीसरा में जाने बोल रहा है, तो तीसरा में देखते हैं इस कैरेक्टर का तुलना करते हैं।
अगर वो तीसरा मल्टी सेलुलर है और ऑटोट्रॉफी है तो वो क्या है, प्लांट है। और हेट्रोट्रॉफी है मतलब विषमपोषी है तो वो क्या है, चौथा में जाने के लिए बोल रहा है। तो चौथा में जाके तुलना करते हैं तो वो मोटाइल हो सकता है, विषमपोषी है तो मोटाइल है तो क्या होगा, एनिमेलिया। और नॉन मोटाइल मतलब एक जगह स्थिर रहेगा तो वो क्या है, फंजाई। तो इस तरह से हम लोग क्या कर सकते हैं, किसी भी अज्ञात एनिमल्स एंड प्लांट्स का क्या करते हैं, आइडेंटिफिकेशन कर सकते हैं TAXONOMY की का यूज़ करके। और ये कॉपलेट्स कहलाता है। जैसे दो विपर्यायी लक्षण का जोड़ा रहता है, इसी से हम लोग किसी एनिमल्स के लक्षण को उठाकर उस इसी से कंपेयर करते हैं।